है नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel the big bull 420 पर। आई होप गाइस आप सभी अच्छे होंगे। जैसा कि आपको पता है, हम अपने चैनल पर डेली एक मार्केट एनालिसिस वीडियो अपलोड करते हैं, जिसमें हम बात करते हैं Nifty Banknifty कुछ स्टॉक्स के बारे में कि कल का मार्केट हमारे लिए कैसा हो सकता है। वीडियो को चालू करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को बेल आइकन हिट नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले बैंक निफ्टी की बात कर लेंगे। सबसे पहले अपन चलते हैं कि आज हमने किस प्रकार लाइव में काम किया। लाइव मार्केट में हम आपके साथ आते हैं, अपनों ने मार्केट में कौन से trades लिए, क्या लॉजिक्स थे, उनकी अगर बात करूं सो देखिए, सबसे पहले निफ्टी बैंक के ऊपर मैं बात कर लेता हूं। निफ्टी बैंक के आज टोटली अपने तीन ट्रेड हुए थे। पहला ये, दूसरा ये और तीसरा ये वाला था, जिसका एसएल मतलब दो ट्रेड का कहीं ना कहीं टारगेट और एक ट्रेड का एसएल गया निफ्टी बैंक का। काफ़ी अच्छा था, लाइव में जो बने थे उन्हें सभी को पता था। क्या रीज़न था पहले ट्रेड का? पहले ट्रेड का रीज़न था मार्केट कहीं ना कहीं मॉर्निंग में डाटा और प्राइस एक्शन पे ही बात कर लूँ तो एक काफ़ी अच्छे लेवल से रिजेक्शन लेके आया था। अगर आप थोड़ा सा ऑब्जर्व करोगे, एक जोन था मार्केट सेलिंग, मार्केट जब भी सेलिंग, जब भी सेलिंग दिया, बड़ा सेलिंग दिया, जब भी सेलिंग दिया, बड़ा सेलिंग दिया, आज भी यहीं ओपन होते से नीचे आया, लेकिन आ, कुछ ही समय में मार्केट वापस ऊपर आ गया। तो कहीं ना कहीं मार्केट वापस उसी जोन के आसपास आकर एक बेयरिश हरामी कैंडलस्टिक पैटर्न जिसे बोलते हैं, mother and baby candlestick pattern, वो इन्फॉर्म किया। और मैंने जैसे ही बेयरिश हरामी कैंडलस्टिक पैटर्न देखा, I just entered in a next candle, then market में काफ़ी अच्छा अराउंड, देखो रिस्क कितने पॉइंट्स का लिया था इस ट्रेड का अगर बात कर लूँ ना, इसी को अगर पाँच मिनट में मैंने ट्रेड एग्जीक्यूशन किया था, इस ट्रेड में रिस्क कितने पॉइंट का था उसकी बात कर लेते हैं। समथिंग, ठीक है, 35 पॉइंट्स अराउंड का रिस्क लिया था और 135 पॉइंट्स का टारगेट था। वन एस टू थ्री का ये भी रिस्क रिवॉर्ड रेशो बन रहा था, वन एस टू थ्री के रिस्क रिवॉर्ड का एक ट्रेड था। सेकंड ट्रेड था भैया, मार्केट ने क्या किया था, एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट तोड़ा था इकतालीस हज़ार दो सौ का, उस पर ट्रेड किया था। एक कैंडल क्लोज होते से अपन ट्रेड में गए थे, 22 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस था और 80 पॉइंट्स अराउंड मिले थे। One S to three around risk reward ratio यहाँ भी था। तो इस प्रकार का मार्केट रहा, आज का अच्छा मार्केट था। अब कल मार्केट क्या कर सकता है, मैं यही एनालिसिस करते हैं, अच्छा रहेगा। ठीक है, कल मार्केट किन अच्छे लेवल्स पे अच्छा मूवमेंट दे सकता है, इस पर चर्चा कर लेते हैं। डे टाइम फ्रेम पर चलते हैं, डे टाइम फ्रेम से आते हैं, वहाँ से जो है अपन काफ़ी अच्छे से इसे क्लेरिफाई कर पाएंगे कि मार्केट कर क्या रहा है। सीधा सा फंडा आप सभी को ये तो समझ में आ रहा होगा कि मार्केट क्या करता है, इन जोन से सेलिंग लेता है। पिछले कुछ समय से आपको दिख ही रहा होगा अराउंड, अगर मैं बात कर लूँ चौदह पंद्रह सितंबर से बात कर लूँ, चौदह पंद्रह सितंबर की बात कर लूँ, बीस सितंबर की बात कर लूँ, अराउंड ट्वेंटी वन सितंबर की बात कर लूँ, और लगभग अपने पिछले तीन छः सात दिन से मार्केट इन्हीं रेंज में घूम रहा है। अगर देखा जाए तो क्या मार्केट आपको इन लेवल्स के बीच में फंसा हुआ दिख रहा है? एग्जैक्टली अराउंड ये, ठीक है। सो, अगर आप पिछले सात दिन का मार्केट देखोगे आपको सात दिन का मार्केट इन्हीं जोन में दिखेगा, मतलब मार्केट क्या है अभी साइडवेज है, मार्केट कंसोलिडेशन दे रहा है। अब देखते हैं मार्केट यहाँ से क्या करता है एग्जैक्टली। हालांकि अपर साइड से कंटिन्यूसली में सेलिंग आया है, लेकिन फिर मार्केट गैप अप ओपन होकर ऊपर चल जाता है, देन वापस से वहाँ से सेलिंग दिखता है। ऐसा मार्केट हमें देखने को मिल रहा है। पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर हमारे लिए कौन से ऐसे महत्वपूर्ण लेवल्स होंगे जो हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा महत्व रखेंगे। यहाँ से एक बार लेवल्स क्लियर करके पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर थोड़ा सा समझने का ट्राई करते हैं मार्केट कर क्या रहा है। देखिए यार गाइस, एक लेवल सबसे पहले अपन देखते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है आई थिंक, ये वाला लेवल, ठीक है, इकतालीस हज़ार अड़तीस का लेवल है, लेकिन प्राइस एक्शन वाइज भी यही लेवल दिख रहा है। ये वाला देखिएगा, थोड़ा सा अगर इस लेवल को लगा दूं तो प्राइस एक्शन वाइज भी यही लेवल दिख रहा है। पहले का रजिस्ट था, सपोर्ट था, देन वापस इसने क्या किया था, एक रेजिस्टेंस बनाया था, एक जोन है, ओवरऑल एक जोन है, इकतालीस हज़ार का राउंड लेवल है। इसे मैं एज अ लेवल कंसाइडर नहीं करता, इसे मैं एज अ जोन देखता हूँ मार्केट में, क्योंकि ये एक अच्छा खासा जोन है। अगर मार्केट क्या करता है, इस जोन को ब्रेक डाउन करता है, देखिए सुनिएगा, अगर मार्केट क्या करता है, इस जोन को, इस जोन का लास्ट पार्टीशन अपन अराउंड मान लेते हैं इकतालीस, चालीस हज़ार नौ सौ या इकतालीस हज़ार समथिंग का मानेंगे, फोर्टी वन थाउजेंड का एग्जैक्ट लेवल है, फोर्टी वन थाउजेंड का एग्जैक्ट लेवल है मार्केट में। थोड़ा सा अगर प्राइस एक्शन अपन देख के काम कर लेंगे, मार्केट के सेंटिमेंट्स देख के काम कर लेंगे, तो अपने लिए एग्जैक्टली कौन सा वाला लेवल महत्वपूर्ण है भैया, फोर्टी वन के इकतालीस हज़ार का लेवल हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। यहाँ पे इसको मैं एग्जैक्ट कर देता हूँ इकतालीस हज़ार का, ठीक है, फोर्टी वन थाउजेंड का। और उसके अलावा इसे अगर आप एज अ जोन कंसाइडर करते हो तो ये एज अ जोन भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्व रखता है, ऐसा मेरा मानना है। देखोगे सेलिंग आया था, क्लोजिंग दिया था, मार्केट ने ये लेवल तोड़ा, देन वापस मार्केट इसी लेवल पे आके क्लोज भी गया था, तो कहीं ना कहीं इसने क्या दिया, एक सपोर्ट भी प्रोवाइड किया, एक रेजिस्टेंस भी प्रोवाइड किया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आज के दिन में भी मार्केट ने कहीं ना कहीं इसी जोन के आसपास से क्या दिया भैया, सपोर्ट दिया है मार्केट ने, और देन मार्केट ऊपर। सो मार्केट में ये लेवल हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा महत्व रख रहा है। बाइंग की बात कर लेते हैं, अग्रेसिवली बाइंग क्या हो सकता है। देखो एक्सपायरी है कल को भैया, उसके चलते मार्केट में एक लेवल आप नोट डाउन कर लीजिएगा, 41,212 का लेवल है या 41,210 अराउंड का, इकतालीस हज़ार दो सौ दस का लेवल है, जिसके ऊपर अपन मार्केट में क्या कर सकते हैं, एक बाइंग कर सकते हैं, कॉल बाइंग हो सकता है इकतालीस हज़ार दो सौ का, क्योंकि पूरे टाइम मार्केट अगर आप देखोगे पिछले कुछ समय में एक हेड एंड शोल्डर बना के मार्केट इसी लेवल के नीचे से रिट्रेसमेंट लेके आया है। एग्जैक्टली क्लियर दिख रहा है अपनों को, तो कहीं ना कहीं हमारे लिए इकतालीस हज़ार दो सौ बारह का लेवल बहुत महत्व रखता है।
ये ब्रेकआउट होता है, अपन मार्केट में एक बाइंग की और कहीं ना कहीं एक देख सकेंगे मार्केट में कॉल बाइंग देख पाएँगे। ठीक है, अगर इकतालीस हज़ार का राउंड लेवल टूटता है तो मार्केट में पहले टारगेट्स कौन से हो सकते हैं? सो देखिए कहीं ना कहीं मार्केट में इकतालीस अगर इकतालीस हज़ार का राउंड लेवल टूटता है, अपन मार्केट में डायरेक्टली चालीस हज़ार आठ सौ पचास तक के टारगेट के लिए देख पाएँगे। मार्केट में ये इंपॉर्टेंट टारगेट्स रहेंगे। अपर साइड में अगर मार्केट क्या करता है, ब्रेकआउट देता है, तो कहीं ना कहीं मार्केट में डायरेक्टली अपन चलेंगे इकतालीस पाँच सौ तक के लिए अपन मार्केट में मूव करेंगे। इकतालीस हज़ार एग्जैक्टली, ठीक है, ये जोन रहेगा। अगर बात कर लें मार्केट अपर साइड के मूवमेंट के लिए, ये एक जोन रहेगा। ठीक है, सो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्व रखने वाले हैं लेवल। Two hundred days moving average की बात कर लेते हैं थोड़ा सा, वो भी यहीं आसपास है। पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर एक सपोर्ट दे रहा है, लेकिन अगर इसे पाँच मिनट टाइम फ्रेम पर देखें तो कहीं ना कहीं इसके नीचे मार्केट है। सो ये भी काफ़ी ज़्यादा महत्व रखता है कि मार्केट क्या कर सकता है। सो थोड़ा सा अवेयर रहिएगा मार्केट को लेके, एक्सपायरी है, आपके जोन्स लेवल्स यही होने वाले हैं कल के लिए मार्केट में जो आपके सामने लगाए हैं। एक आधी ट्रेन लाइन की बात कर लेते हैं, ट्रेन लाइन कौन सा हो सकता है। ठीक है, आई थिंक ये ट्रेन लाइन एकदम सुपर है। ठीक है, ओके, चलो ठीक है, ठीक है। सो कहीं ना कहीं ये आपका एक काफ़ी अच्छा रजिस्टर दिख रहा है। प्रीवियस कुछ समय में रेजिस्टेंस था, आज के मार्केट इसके ऊपर जितनी बार गया दो फॉल्स ब्रेकआउट दिख रहा है अपनों को इसका कहीं ना कहीं, लेकिन अच्छा खासा एक कैंडल भी क्लोज होते से सेलिंग आ गया था अगले ही कैंडल में। तो कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस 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 एग्जैक्टली ये काफ़ी ज़्यादा टच हो चुकी है इस ट्रेन लाइन के। तो अगर मार्केट क्या करता है इकतालीस हज़ार दो सौ बारह का लेवल तोड़ता है तो ये ट्रेन लाइन का भी ब्रेकआउट देखने को मिलेगा, तो अपन मार्केट में एक बाइंग कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ और, ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस होने वाला है, उसका रीज़न है 200 डेज मूविंग एवरेज भी यही है, अपने लेवल्स भी यही हैं और एग्जैक्टली ट्रेन लाइन भी है, तो तीन तीन लाइक सुपर सॉलिड क्या है रेजिस्टेंस है। सो, अगर मार्केट को ऊपर निकलना है तो फिर बहुत अच्छे से निकलेगा और नीचे भी जाना है तो बहुत अच्छे से जाएगा, क्योंकि मार्केट फिर लेवल्स के नीचे ही है। ठीक है ना। सो, इसके बाद अपन निफ्टी फिफ्टी को समझ लेते हैं, निफ्टी फिफ्टी का क्या सिनेरियो है, थोड़ा सा निफ्टी फिफ्टी पे फोकस कर लेते हैं। देखिए दोस्तों निफ्टी फिफ्टी की बात करूं, निफ्टी में एग्जैक्टली कल जो आपको लेवल्स दिए थे सारे लेवल्स महत्वपूर्ण निकले। निफ्टी फिफ्टी की अगर बात कर लें अपन अट्ठारह हज़ार एक सौ पिचहत्तर का कल का मार्केट एनालिसिस चेक कर सकते हो, अट्ठारह हज़ार एक सौ पिचहत्तर का लेवल देख ले, लगभग यहीं ओपन हुआ मार्केट। डाउन साइड में अट्ठारह हज़ार तिरानवे का लेवल, 18,093 अराउंड का लेवल देख लें, जो जोन था उसका ब्रेकडाउन करके रिट्रेस करके नीचे गया, देन वापस ऊपर आया, फिर उसी का मार्केट ने रिस्पेक्ट करके नीचे आया। तो कहीं ना कहीं लेवल्स सारे महत्वपूर्ण रहे हैं आपके लिए एटलीस्ट संभवतः। अगर पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर इसको एक बार जो है सारे लेवल्स क्लियर करके इसे डे टाइम फ्रेम पर लेके चलते हैं। ठीक है, ओके, डे टाइम फ्रेम पर अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं एक bullish engulfing candlestick, bearish engulfing candlestick pattern हमें देखने को मिल रहा है। सो, मैंने आपके लिए जोन भी बनाया था कि मार्केट का रिजेक्शन एरिया हो सकता है। अभी अपन इन्हीं इन्हीं दो कैंडलस्टिक पैटर्न्स और यही बात करेंगे, इन्हीं दो कैंडल्स पे बात करेंगे। देखिए सुपर सॉलिड अपनों को रेजिस्टेंस पता है, सपोर्ट की बात कर लेते हैं क्या स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन रहा है अराउंड। ठीक है, लेटेस्ट प्राइस एक्शन को अगर रिस्पेक्ट करें तो ये सपोर्ट बन रहा है, और प्रीवियस की बात कर लें तो कहीं ना कहीं 18,050 समथिंग का सपोर्ट बता रहा है। ठीक है, <coughs> ओके, इन्हीं को 15 मिनट टाइम फ्रेम पर समझे तो कैसा लगेगा देखें। हम्म, सुपर। इन्हीं को अगर वन आवर टाइम फ्रेम पर देखें कैसा लगेगा। कल का मार्केट एनालिसिस वीडियो देखोगे तो मैंने एक चीज़ बताया था, कहीं ना कहीं मार्केट क्या कर सकता है, एक डबल टॉप बना सकता है, ऐसा आप मेरे शब्द थे। अगर आप कल का मार्केट एनालिसिस वीडियो चेक करोगे तो मैंने कहा था कि एक टॉप बना हुआ था कल, एग्जैक्टली इस प्रकार से मार्केट ने क्लोजिंग दिया था, यहाँ था, तो मैंने कहा था डबल टॉप बना सकता है। अगर मार्केट क्या करता है, डबल टॉप बना, ठीक है, मार्केट अगर डबल टॉप बनाता है तो फिर मार्केट में एक शार्प सेलिंग आ सकती है। और वन आवर टाइम फ्रेम पे मुझे डबल टॉप दिख रहा है, तो कहीं ना कहीं अगर कल मार्केट में क्या है एक्सपायरी है, मार्केट क्या करता है 18,050 के लेवल को तोड़ता है, तो कहीं ना कहीं हो सकता है मार्केट 18,000 का राउंड लेवल भी तोड़ दे और एक अच्छी खासी सेलिंग देखने को मिल जाए। बिकॉज मार्केट ने क्या किया है, ये वाला स्विंग तो ब्रेक किया है आज, ठीक है, ये जो स्विंग बनाया था ना, ये स्विंग तो ब्रेक किया है, उसके नीचे मार्केट ने कहीं ना कहीं रुका है। सो हो सकता है मार्केट क्या करे, अब एक डाउन ट्रेंड अपनों को दिखा दे कहीं ना कहीं, या हो सकता है कंसोलिडेशन दे दे। ओवरऑल मार्केट में हमारे लिए महत्वपूर्ण लेवल कौन से होने वाले, एक है 18,050 का। इसके बाद अगर अपन थोड़ा सा और 15 मिनट टाइम फ्रेम पर चल के इसको समझें, पुट का लेवल तो यही होगा 18,050 समथिंग का लेवल होगा, काफी ज्यादा महत्व रख रहा है पुट के लिए ये लेवल। अग्रेसिवली अगर अपनों को कॉल बाइंग में करना है, कॉल बाइंग में अगर अग्रेसिव जाना है, क्योंकि 18,200 तो बहुत दूर पड़ रहा है, कॉल बाइंग अगर अपन बात करें एटलीस्ट 18,100 का लेवल है, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, अपनों को प्राइस एक्शन वाइज दिख रहा है 18,100 का लेवल, ये देख लीजिएगा। ब्रेकडाउन अच्छा खासा नीचे, रिट्रेसमेंट के बाद भी अच्छा खासा नीचे। तो मार्केट क्या करता है, अगर मार्केट 18,100, 18,100 का लेवल है, 18,100 का लेवल है, इसके ऊपर मार्केट कैंडल क्लोज करता है 5 मिनट टाइम फ्रेम या 15 मिनट टाइम फ्रेम की बात हो रही है, और सेंटीमेंट्स अगर आपको पॉजिटिव लगता है तो आप एक छोटे स्टॉप लॉसेस के साथ मार्केट में क्या कर सकते हो, काफ़ी अच्छा मूवमेंट कैप्चर कर पाओगे। एटलीस्ट आप देख पाओगे मूवमेंट अराउंड बात करें तो 18,170 तक के अपन टारगेट देख पाएंगे, 70 पॉइंट समथिंग के अपन टारगेट मार्केट में देख पाएंगे। सो आई होप गाइस आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा, आपको वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है प्लीज़ इस पे वीडियो पे आपका एक अच्छा सा महत्वपूर्ण कमेंट, लाइक तो बनता ही है। सो ठीक है, मिलते हैं एग्जैक्टली कल मार्केट मॉर्निंग में लाइव में, मजा करेंगे। 9 बजे से 3 बजे तक आपके साथ रुकते हैं, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट रहता है। Nifty Banknifty एनालिसिस करते हैं, तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों कल मॉर्निंग में लाइव में, तब तक के लिए ध्यान रखिएगा।